तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे pm Vishwakarma योजना में आखिर क्या क्या लाभ है। गाइस सबको बता दें, पिछले वीडियो में हमने pm Vishwakarma रजिस्ट्रेशन किया था, उस पर कमेंट आया कि भैया pm Vishwakarma योजना में आखिर क्या क्या लाभ है। तो गाइस इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दूंगा इस योजना में आखिर क्या क्या लाभ है। तो चलिए वीडियो करेंगे स्टार्ट। इनसे पहले आपको बता दें गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट।
तो गाइस pm Vishwakarma में टोटल तीन फ़ायदा जो है आप अच्छे से उठा पाएंगे, ठीक है। सबसे फर्स्ट है स्किल ट्रेनिंग। यहाँ पर देख सकते हैं basic five days skill training, इसके बाद है advance fifteen days skill training. तो गाइस आपको बता दें स्किल ट्रेनिंग आखिर होता क्या है। मान के चलिए आप एक टेलर है यानी दर्जी है, अगर आपको कपड़ा सीने का अच्छे से कॉन्फिडेंस नहीं है तो यहाँ पर है वन डेज से लेके फाइव डेज तक, डेज तक आप स्किल ट्रेनिंग दे सकते हैं। उसमें आपको किस प्रकार जो है सिलाई किया जाता है आपको अच्छे से सिखाया जाएगा, ठीक है। अगर आपको एडवांस में करना चाहते हैं तो फिफ्टीन डेज़ यानी पंद्रह दिन तक सिखाया जाएगा। और गाइस इसमें यह भी फ़ायदा है वन डेज़ यानी एक दिन का पाँच सौ रुपया भी दिया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार जो है आप स्किल ट्रेनिंग में अच्छे से फ़ायदा को उठा पाएंगे, ठीक है। अब हम बात करेंगे टूल किट। टूल किट में आखिर क्या फ़ायदा है, आइए सबसे पहले हम इसे भी जानते हैं। टूल किट में आखिर क्या फ़ायदा है, तो सबसे पहले यहाँ पर बताया जा रहा है एक बार रजिस्टर यानी आवेदन करने के बाद आपका जो डाटा है, आपका जो एप्लीकेशन है सत्यापित हो जाता है यानी अप्रूवल हो जाता है, तो आपको अनुदान के तौर पर पंद्रह हज़ार रुपया दिया जाएगा। तो गाइस आपको बता दें अनुदान किस लिए दे दिया जाता है। सबसे पहले आप एक टेलर है, मान के चलिए एक दर्जी है, ठीक है। आपको जो भी सामान होता है जैसे फीता हो गया, कैंची हो गया, इसी प्रकार के सामान खरीदने के लिए आपको अनुदान के तौर पर पंद्रह हज़ार रुपया जो है दिया जाएगा। तो गाइस अब आ जाता है लोन अमाउंट, ये कैसे मिलता है। सबसे पहले आपको बता दें आपका डाटा जब वेरीफाई हो जाएगा यानी सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा और ये दोनों फ़ायदा जब आप उठा लेंगे, इसके बाद जो है लोन अमाउंट के लिए आपको अप्लाई करना होगा अगर लेना चाहेंगे तो, ठीक है। सबसे पहले गाइस आप आवेदन करेंगे एक लाख रुपये के लिए, इसके बाद आपका जो डाटा होगा अप्रूव्ड हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है आपको एक लाख रुपया दिया जाएगा जो कि आपको अठारह महीना में इसे चुका देनी है। गाइस अठारह महीना में इसे चुका देंगे, इसके बाद फिर से आप चाहेंगे लोन लेने के लिए तो दो लाख रुपया दिया जाएगा, ठीक है। वो भी आपको छत्तीस महीना में इसे चुकाना होगा। तो गाइस इस प्रकार जो है pm Vishwakarma में आप इसे लाभ उठा सकते हैं यानी फ़ायदा को ले सकते हैं, ठीक है।
तो गाइस मेरे द्वारा बताया गया जानकारी आपको कैसा लगा अपना राय कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर लिखिए और इसी तरह के न्यू अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।